आज थोड़े भारी दिल से आपसे बात कर रहा हूँ पिछले कुछ हपतों में बहुत सारी बाते आई मन में कहने के लिए लेकिन हर तरफ इतनी नेगेटिविटी है कि समझ में नहीं आता है कि क्या बोलू किस से बोलू कितना बोलू देखिए स्टार्ज भले ही हम कहलाते हैं लेकिन बॉलीवुड को आपने अपने प्यार से बनाया है हम सिर्फ एक इंडस्ट्री नहीं है हमने फिल्मों के जरिये हमारे देश के कल्चर हमारी वैल्यूज को दुनिया के हर कोने तक पहुंचाया जब-जब जब-जब हमारे देश की जनता के सेंटिमेंट्स की बात आई जो भी जैसा भी आप महसूस कर रहे थे इतने सालों से फिल्मों ने उसे ही दिखाने की कोशिश की है चाहे वो एंग्री यंग मैन वाला अक्रोश हो या फिर करप्शन हो गरीबी हो बेरोजगारी हो हर इशू को सिनिमा ने अपने तरीके से दिखाने की कोशिश की है ऐसे में अगर आज आपके सेंटिमेंट में गुस्सा है तो वो गुस्सा भी हमारे सर माते पर है सुशान सिंग राजपूत की सड़न डेथ के बाद से ऐसे बहुत से इशूस सामने आए हैं जिन्होंने हमें भी इतना ही दर्द दिया है जितना आप सब को और इन मुद्दों ने हमें अपने खुद के गिरेबान में चापने को मजबूर किया है हमारी फिल्म इंडस्ट्री की ऐसी बहुत सी खामियों को देखने को मजबूर किया है जिन पे ध्यान जाना बहुत बहुत ज़्यादा जरूरी है जैसे नर्कोटिक्स और ड्रग्स के बारे में आजकल बात हो रही है मैं आज दिल पे हाथ रखके कैसे आप से जुट बोल दू कि ये प्रॉब्लम एक्जिस्ट नहीं करती जरूर करती है वैसे ही जैसे हर इंडस्ट्री पर हर प्रोफेशन में होती होगी पर हर प्रोफेशन का हर इंसान उस प्रॉब्लम में इंवॉल्ड हो ऐसा ऐसा नहीं हो सकता ऐसा थोड़ी होता है ड्रग्स इस अ लीगल मैटर और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारी लाउ एंपोस्मेंट अथॉरिटीज और कोर्स इस पे जो भी जाच जो भी आक्शन ले रही है वो बिलकुल सही होगा और मैं ये भी जानता हूँ कि फिल्म इंडस्ट्री का हर इंसान उनके साथ पूरी तरह कॉपरेट करें पर प्लीज हाच जोड़के कहता हूँ ऐसा तो मत करो ना कि पूरी की पूरी इंडस्ट्री को एक ही बदनाम दुनिया जैसी नजरों के साथ देखने लगो ये सही नहीं है ये तो गलत है ना मुझे परसनली हमेशा से मीडिया की ताखत में बहुत विश्वास रहा है हमारा मीडिया अगर सही मुद्दे सही वक्त पे ना उठाए तो शाहिद बहुत से लोगों को ना आवाज मिलेगी ना इंसा मैं मीडिया से तहे दिल से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि वो अपना काम अपनी आवाज उठाना जारी रखे लेकिन प्लीज थोड़ा sensitively क्योंकि एक negative news किसी इनसान के सालों की reputation बरसों की कड़ी मेहनत को बरबाद करके रखतेगा और आखिर में आप fans आप लोगों को मेरा यही message है कि यार आप सब नहीं तो हमें बनाया है आपका विश्वास जाने नहीं देंगे अगर आपको कोई नाराजगी है तो हम और महनत करेंगे अपनी खामियों को दूर करने की आपका प्यार और विश्वास जीत के रहेंगे यार आप हो तो हम है बस साथ निभाए रहना साथ बनाए रखना बस Thank you